कानून मंत्री Brajesh Pathak जी हमारे साथ मौजूद हैं। जब न्याय की बात आती है तो आप पुराणों में देखेंगे, शास्त्रों में देखेंगे, न्याय को लेकर ब्रजेश जी कहा गया है कि न्याय जो राजा होते थे पहले, उनकी जिम्मेदारी थी कि न्याय मिले, दंड दिया जाए, क्योंकि दंड अगर मिलेगा तो, तो जो दुर्लभ है या जो दबंग है वो थोड़ा सा डरेगा। दुर्लभ पर जो अत्याचार किया जाता है, जो तस्वीर हम देखते हैं वो कितनी बदली है, आज इस मंच के जरिए हम जानने की कोशिश करेंगे, क्योंकि जब कानून की बात आती है तो ये सबसे बड़ा राज्य है और ब्राह्मण चेहरे के तौर पर छात्र राजनीति में आपने काफी काम किया, जहां से हम बैठे हुए हैं वहीं से आपने राजनीति की शुरुआत की, तो आज कितना बदला है उत्तर प्रदेश, उन तमाम मसलों को हम Brajesh Pathak जी से जानेंगे, समझेंगे और उस पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले ब्रजेश जी, छात्र जीवन से आपने राजनीति का सफर शुरू किया, लखनऊ से शुरू किया और आज लखनऊ में बैठे हुए हैं, मंत्री भी रह चुके हैं चार साल, अब चार साल कंप्लीट हो गए हैं, समाप्त होने वाले हैं। कैसे देखते हैं कि इन चार सालों में कानून व्यवस्था को लेकर कानून मंत्री के तौर पर Brajesh Pathak जी सरकार के काम को?
असल इन चार वर्षों में उत्तर प्रदेश का माहौल कानून व्यवस्था के मामले में पूरी तरह से बदल चुका है, चेंज हो चुका है। उत्तर प्रदेश के बारे में लोगों की परसेप्शन, लोगों की सोच ये थी कि ये एक अपराध युक्त प्रदेश है। भारतीय जनता पार्टी ने आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जब चुनाव लड़ा तो ये कहा था कि प्रदेश को हम अपराध मुक्त बनाएंगे और उसी के तहत मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने काम किया। आज मैं कह सकता हूं कि पूरे उत्तर प्रदेश में जो ऑर्गेनाइज क्रिमिनल्स थे, जो संगठित माफिया गिरोह थे, उनके नेटवर्क को हमने बुरी तरह से ध्वस्त किया है, समाप्त किया है। और जो छुटपुट अपराध छोटे मोटे अपराधी करते थे उनको, अब मैं आपको बताना चाहता हूं उत्तर प्रदेश में अब कोई भी लिस्टेड क्रिमिनल खुले आम घूम नहीं रहा है।
हम्म।
जो आपसी बेमनस्ता के कारण अपराध हो रहे हैं, भाई से भाई का झगड़ा होना, पड़ोसी का झगड़ा होना, परिवार में झगड़ा होना, और झगड़े इतने बढ़ जाना कि वो गंभीर अपराध की श्रेणी में आना, घोर अपराध की श्रेणी में आना, वो हमारी सरकार के लिए चिंता का विषय है। हम उन मामलों में भी कड़ी कार्रवाई कर रहे हैं। जितनी भी घटनाएं, चाहे हाथरस की घटना आप लीजिए, हमने एनएसए के तहत कार्रवाई की है। और जो भी घटनाएं उत्तर प्रदेश में अपराध के मामले को लेकर हो रही हैं, हम किसी को बख्शने वाले नहीं हैं। मैं एक बात और स्पष्ट कर दूं, हमारी सरकार और पिछली सरकार, समाजवादी पार्टी की सरकार में अंतर मैं आपको बता दूं। उत्तर प्रदेश के पचहत्तर जनपदों में हम भारतीय जनता पार्टी का कोई भी कार्यकर्ता, कोई भी सांसद, विधायक, मंत्री किसी भी अपराधी के समर्थन में थाने जाकर के मारपीट करना, उसे जबरन छुड़ा लेना जाना, उसके समर्थन में फोन करना नहीं करता है। यदि अपराध घटित हुआ है तो उसकी एफआईआर होगी, कड़ी कार्रवाई होगी और जो भी मैक्सिमम हमसे हो सकता हम उसके लिए कार्रवाई करने के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं और किसी भी स्तर पर लापरवाही भी बर्दाश्त हम नहीं करते।
हम्म, ब्रजेश जी, आपने बहुत सी घटनाओं का जिक्र किया, हाथरस का भी आपने जिक्र किया। कानून मंत्री के तौर पर जब आप मंत्री पद की जिम्मेदारी संभालते हैं, बहुत सारे कानून उसके बाद प्रदेश में बनाए गए, विधेयक आया और उन्होंने कानून की शक्ल ली। मैं सबसे पहले UP कोका का जिक्र करना चाहूंगा, क्योंकि संगठित अपराध का आपने जिक्र किया और जब UP कोका की बात आती है तो जब कानून बनने के लिए सदन में लाया गया, विधेयक लाया गया, तो उस दौरान क्या कुछ आरोप लगे आप खुद जानते हैं।
आप जानते हैं कि जो विरोधी दल है, कोई भी बेहतर से बेहतर आप कानून हम बना लें, प्रदेश हित में बना लें, जनहित में बना लें, तो चूंकि वो हमसे हारे हैं, उत्तर प्रदेश की जनता ने उन्हें नकार दिया, हताश हैं, तो एन के एन प्रकारणेन वो कुछ स्थिति ऐसी उत्पन्न करते हैं कि विरोध करें।
हाँ, हम्म, हम्म,
लेकिन उत्तर प्रदेश की जनता बहुत नज़दीक से देखती है। UP की आवश्यकता है कि यहाँ कठोर कानून बने, अपराधियों में कानून का भय हो। आप देख रहे हैं कि आज हिंदुस्तान के हर अखबार में ये छपा है कि उत्तर प्रदेश में अपराधी आना नहीं चाह रहे, वो दूसरे स्टेट्स में जाकर शरण लेना चाहते हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश की तरफ भूल कर भी आना नहीं चाहते।
हम्म, हम्म,
वो चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश में रहेंगे तो मुझे कानून का सामना करना पड़ेगा, कठोर कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा, इसलिए उत्तर प्रदेश से बाहर रहे वो।
आपने जिक्र किया, मैं भी दर्शकों को बताना चाहता हूं कि दो बाहुबली, मुख्तार अंसारी और अतीक अहमद। अतीक अहमद जो इस समय गुजरात में है, वो लिखता है कि वो उत्तर प्रदेश इसलिए नहीं आना चाहता क्योंकि उसे डर है कि उसकी गाड़ी पलट जाएगी। जब ऐसी चीजें सामने आती हैं, ब्रजेश जी आप खुद कानून मंत्री हैं, विपक्ष कहता है कि एक जाति विशेष पर, आप प्रदेश का बड़ा ब्राह्मण चेहरा है, विपक्ष कहता है कि जातिवाद की राजनीति हो रही है, ब्राह्मणों को लेकर आरोप लगाए जा रहे हैं आप पर, इसलिए मैंने इसका जिक्र किया।
दरअसल देखिए, मैं आपको स्पष्ट कर दूं, हमारी सरकार जाति धर्म संप्रदाय के आधार पर कानून की व्याख्या नहीं करती।
हम्म,
अगर आप देखेंगे तो कानपुर में जो घटना हुई वो तो हमारे ही बिरादरी थे, और हमने, मैं कहता हूं ईश्वर को साक्षी मान करके कि हमको कानून के मामले में जो भी कानून तोड़े उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए।
हाँ, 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 हाँ,
इसमें जाति धर्म संप्रदाय कहीं भी आड़े नहीं आना चाहिए।
हम्म, बिल्कुल ये यही है, क्योंकि आप जब भी बात करते हैं ब्राह्मणों की, उन्हें रिप्रेजेंट तो करते ही हैं, लेकिन आपने कहा कि हम कोई भेदभाव नहीं करते हैं। एक तस्वीर और है प्रदेश की, क्योंकि आपने तमाम घटनाओं का जिक्र किया, इन घटनाओं से इतर अब मैं आगरा की घटना का भी जिक्र कर देता हूं। एक आप कानून अभी हाल ही में लेके आए, परिषद से उसे पास भी किया गया है, विधानसभा से आपने पास करवा दिया है। वो कानून है उत्तर प्रदेश धर्म संपरिवर्तन प्रतिषेध विधेयक 2020-21, और उसे love jihad भी कहा जा रहा है बोलचाल की भाषा में, हालांकि उसमें जिक्र नहीं है, लेकिन मैं फिर उस पर आना चाहूंगा।
बोलचाल की भाषा में।
जब आप इस कानून को लेकर आते हैं, चुनौतियां बहुत सारी देखते हैं, घटनाएं बहुत सारी देखते हैं, तो क्या सोचकर एक कानून मंत्री के तौर पर आप इस कानून को लाए?
दरअसल उत्तर प्रदेश में जब सरकार भारतीय जनता पार्टी की बनी, लगभग एक बटा पांच आबादी यहाँ रहती है।
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
आए दिन हर जनपद से शिकायत आती थी, गांव से शिकायत आती थी कि हमारी बेटी पढ़ रही थी, उसको मोहल्ले का या पड़ोस का युवक गलत नाम बता करके गुड्डू बबलू बता दिया, असली नाम नहीं बताया, असली धर्म नहीं बताया, प्रेम के जाल में फंसाया और शादी करते समय कहा कि अब धर्म परिवर्तन करो और फिर शादी करेंगे।
हम्म, हम्म, हम्म,
और उनके धर्म में केवल तीन शब्द कहने के बाद बेटी को सड़क पर छोड़ देते थे।
हम्म,
और बेटी शादी के बाद जब गांव जाती थी तो गांव में धार्मिक वैमनस्यता फैलती थी, कई जगह लड़ाई झगड़े होते थे। लड़ाई झगड़े होने के बाद कई जगह दंगा फसाद की अनुमति आती थी, लाइन आर्डर के लिए चुनौती बनती थी। तो हमारी सरकार ने तय किया कि हम इस कानून को बनाएंगे। और हम बिल्कुल, जो आपका दूसरा सवाल होगा कि इस तरीके से तो प्यार पर आप पहरेदारी लगा रहे हैं, नहीं। यदि कोई नवयुवक नवयुवती बालिग हैं, समझदार हैं, शादी करना चाहते हैं, धर्म विपरीत है, तो जिलाधिकारी महोदय को दो माह पूर्व हम दरखास्त देंगे और जिलाधिकारी महोदय यदि कोई आपत्ति नहीं आती है तो हम ऐसी शादी कर सकेंगे।
हम्म, हम्म, मैं एक और सवाल करना चाहूंगा इसी से जुड़ा हुआ, क्योंकि आपने एक धर्म विशेष का जिक्र किया और विपक्ष कहता है कि एक, एक ही धर्म के लिए है, लेकिन, लेकिन एक आंकड़े के साथ मैं इस सवाल को पूरा करता हूं।
अच्छा भाई,
आपकी सरकार ने यह आंकड़ा दिया कि 80% मामले वहीं से जुड़े हुए हैं।
मैं आपको बताता हूं, आप एकदम सही कह रहे हैं। होता क्या है कि धार्मिक वैमनस्यता के आधार पर समाज में जब दंगा फसाद होते हैं तो हम उनको रोकना चाहते हैं।
हाँ।
बहू बेटी मुस्लिम समाज की भी हमारी बहू बेटी है, हिंदू समाज की बहू बेटी भी मेरी बहू बेटी है।
हम्म, हम्म,
हम पूरे प्रदेश के सरकार में उनके कस्टोडियन हैं। सरकार मेरी नहीं है, लोगों ने चुनकर भेजा है मुझे।
हम्म,
मुस्लिम समाज का भी कोई भी व्यक्ति ये नहीं चाहेगा कि उसकी बेटी हिंदू धर्म में शादी करे और वो वापस घर में आए बगैर उसकी जानकारी के आए।
हम्म,
ये कानून सिर्फ इसलिए लाया गया है कि अगर कोई बेटी, कोई बहन धर्म परिवर्तन जानबूझ करके सहमति से करना चाहती है तो करे, डिक्लेयर करके करे, तो इसमें दंगा फसाद की नौबत नहीं आएगी। हम सभी को साथ लेकर के चलना चाहते हैं। एक बात मैं और बता दूं आपको,
जी।
अक्सर देखा गया है कि शादी कर ली, छोड़ दिया, दूसरी शादी कर ली, फिर छोड़ दिया, तीसरी कर ली, उसके बारे में भी लड़ाई झगड़ा।
हम्म,
इन परिस्थितियों से भी हमें बचने का अवसर मिलेगा।
हम्म,
हमारी बेटी को पता होगा दो माह पूर्व दरख्वास्त दिया, उसके मन में उसके प्रति और उस धर्म के प्रति जहां वो जा रही है उसको पता चल जाएगा दो माह में क्या स्थिति है, तो वो जा सकेगी, उस पर कोई रोक नहीं है।
हम्म
हम सभी का स्वागत करते हैं। लेकिन यदि कोई कानून का उल्लंघन करेगा, जो अभी बिल पास हुआ है धर्मांतरण विरोधी कानून, तो उसके दस साल तक की सश्रम कारावास की सजा रखी गई।
हाँ हाँ। मैं मैं इसी का जिक्र कर रहा था।
मैं मैं एक चीज और स्पष्ट कर दूं, लोग कहेंगे कि दस साल की सजा की आवश्यकता क्या थी।
हाँ हाँ।
सेम स्थिति स्पेशल मैरिज एक्ट में है, उसमें भी अगर आप गैर धर्म शादी करते हैं तो हमारा जो स्पेशल मैरिजेज एक्ट है उसमें हाँ हमको अनुमति मिलती है, लेकिन उसमें सजा नहीं है, सजा कम है, बेलेबल सजा है।
हम्म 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 हम्म
तो हमने ये कानून इसलिए पास किया है कि लोग कानून से डरें और ऐसा कोई काम ना करें जिससे समाज में स्थिति ऐसी उत्पन्न हो कि लड़ाई झगड़ा हो।
बिल्कुल।
और यदि करना ही है तो खूब करो, हमारी सरकार कानून आपके लिए लाई है। और यदि कोई व्यक्ति उल्लंघन करता है, दस साल तक की सजा है, जुर्माना है। और इसके अलावा हम ऐसे लोगों को चिन्हित भी कर रहे हैं जो पेशेवर ढंग से लगातार शादी करके नाम बदल करके छद्म नाम से काम कर रहे हैं, उनको हम चिन्हित भी कर रहे हैं।
हम्म ये Brajesh Pathak जी कानून मंत्री होने के नाते आ, कुछ और भी सिरे हैं उन्हें पकड़ूंगा, लेकिन एक और सवाल इस पर करता हूं। इस कानून की पूरे देश भर में चर्चा हो रही है, और तो और मुख्यमंत्री बंगाल पहुंचे, उन्होंने भी इस कानून की जिक्र की। पड़ोसी राज्य मध्य प्रदेश में चले जाइए, हरियाणा में इस बात को लेकर चर्चा हुई कि हम भी कानून बनाएंगे। हम साउथ में जाते हैं, दक्षिण में, तो कर्नाटक भी चाहता है कि ये कानून बनाए। आपको ऐसा लगा था कि इस कानून के बाद पूरे देश भर में ऐसा देखने को मिलेगा?
नहीं, ये इस इस कानून के बारे में मैं कह सकता हूं कि सबको स्वागत करना चाहिए। पूरे देश के विभिन्न राज्यों से सूचनाएं मिली कि वहां के राज्यों के मुख्यमंत्रियों का भी प्रस्ताव है कि ऐसा कानून बने, और हमारी सरकार ने जो वहां से अध्ययन करने के लिए दल आए थे उनकी पूरी स्थिति से अवगत कराया, हमने आंकड़े उन्हें दिए और हमारे कानून की प्रति वो यहाँ लेके गए हैं। आप देखेंगे कि धीरे धीरे सभी राज्य इस ओर आगे बढ़ेंगे।
हम्म अब मैं लॉ एंड ऑर्डर को लेकर कुछ बात करना चाहूंगा और न्याय व्यवस्था को, न्यायिक व्यवस्था को लेकर बात करना चाहूंगा, क्योंकि बड़ी जिम्मेदारी होती है सर। न्याय अगर हम कहें, देरी से मिला हुआ न्याय भी न्याय बराबर नहीं कहा जाता, उसे अन्याय मान लिया जाता है। और हाल ही में एक घटना घटी, आप देखिए, एक व्यक्ति जो रेप के आरोप में पहले आरोपी बना और उस पर आरोप सिद्ध हो गया, वो 20 साल तक कैद में रहा, उसका घर परिवार बर्बाद हो गया, वो खुद बर्बाद हो गया और 20 साल बाद वो निर्दोष साबित होता है। तो न्यायिक व्यवस्था में Brajesh Pathak जी क्या सोचते हैं कि कैसे सुधार आना चाहिए, कैसे विश्वास बढ़े जनता का?
जैसे जो मैं बता दूं, जो हिंदुस्तान की न्याय व्यवस्था है ये दंडात्मक नहीं है, हमारी न्याय व्यवस्था सुधारात्मक है और हम न्याय व्यवस्था उस न्याय व्यवस्था के संचालक हैं या वाहक हैं जिस न्याय व्यवस्था में निर्दोष ना फंसे और दोषी बचे ना, इस ढंग से न्याय व्यवस्था हम चलाते हैं।
हाँ हाँ। हम्म
आप देखते होंगे कि यही अगर रेप के आरोपी को 20 साल बाद हिंदुस्तान में आजाद होने का अवसर मिला, खुली हवा में सांस लेने का अवसर मिला, कल के अखबार में आपने देखा होगा।
हम्म।
लेकिन यही यही व्यक्ति अगर अरबियन कंट्रीज में होता, जानते क्या होता?
हम्म।
उसमें कोर्ट में मुकदमा नहीं चलता, साक्ष्य नहीं आते, उसको ईंटा पत्थर से पटक के लोग मार देते, उसका गर्दन काट लेते, हाथ काट लेते, पैर काट लेते, आंख फोड़ देते।
हम्म। हम्म।
तो हिंदुस्तान की न्याय व्यवस्था और जो अरबियन कंट्रीज हैं उनकी न्याय व्यवस्था में यही अंतर है।
लेकिन इस
हम उसको अपना दोष जो उस पर लगा है उसको अपने को बरी होने के लिए, अपने को आरोप मुक्त होने के लिए पूरा अवसर प्रदान करते हैं। और न्याय व्यवस्था क्या, पहले हम सेशन कोर्ट में जाते हैं, सिविल जज के यहाँ जाते हैं, फिर सेशन कोर्ट जाते हैं, सेशन के बाद हम हाई कोर्ट जाते हैं, हाई कोर्ट बाद सुप्रीम कोर्ट जाते हैं।
हम्म।
और यह न्याय प्रक्रिया इसलिए है कि कोई भी निर्दोष व्यक्ति कहीं सजा ना पा जाए।
मैं मैं इस चीज को और आगे बढ़ाता हूं। आपने कहा कि न्यायिक व्यवस्था हमारी और अलग देशों की अलग अलग है, थोड़ी सी अन्य देशों की अलग अलग है, लेकिन इस पूरे परिप्रेक्ष्य में अगर हम देखें तो न्याय मिलना, देरी से मिलना, मैं उस बात का जिक्र करना चाहता हूं कि अगर हम न्यायालय में देखें तो जजों की संख्या कितनी है, केसेस कितने सारे पेंडिंग है।
देखिए आप, मैं मैं बता मैं मैं बताता हूं।
एक एक मंत्री होने के नाते आपको थोड़ी सी पीड़ा होती है?
उत्तर प्रदेश में जब हमारी सरकार बनी तो हमारे पास जजेस की बड़ी संख्या में पद खाली थे।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
आपको शायद जानकारी है कि नहीं, मैं बता दूं कि पहली बार सिविल जज 610 पद, 610 पद एक साथ हमारी सरकार ने पद सृजित किए, उनको भरा।
छह सौ, जी जी। हम्म हम्म।
100 पद अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश स्तर के हमने सृजित किए, उनको प्रमोशन से भरा।
हम्म
100 पद हमने सिविल जज सीनियर डिवीजन के भरे।
हम्म
इसके अलावा 110 नई पारिवारिक अदालतें खोली।
हम्म हम्म
जो फैमिली कोर्ट्स होते हैं, आप देखते हो परिवार का डिस्प्यूट हुआ, लोग कोर्ट पहुंच गए। मुकदमे इतने अधिक हैं, जजेस कम थे, माताएं बहनें चक्कर लगाती थी। 110 नए पारिवारिक अदालतें हमने खोली। इसके अलावा लोक अदालतें पहले मेले की तरह लगती थी, 6-8 महीने में, 3 महीने में जज साहब आएंगे हाई कोर्ट के तो मेला लगेगा। अब प्रत्येक जनपद में, इसके अलावा सभी में स्थायी सचिव की नियुक्ति की है। पहले जो जिले का सीजेएम होता था वो लोक अदालत का सचिव होता था, हमने अलग से सीजेएम स्तर के अधिकारी की नियुक्ति की है और लोक अदालत में लगातार मामले हम निपटा रहे हैं, लाखों की संख्या में मामले निपटा रहे हैं।
हम्म।
आप आंकड़े तो मैं यहाँ पर मेरे पास उपलब्ध नहीं है, लेकिन एक खास बात जानते हैं, लोक अदालत में जो फैसला एक बार हो जाता है उसकी अपील कहीं नहीं होती, सर्वोच्च न्यायालय में भी अपील नहीं होगी।
हाँ हाँ।
तो लोक अदालत, स्थायी लोक अदालतें सभी जनपदों में गठित करके हमने बड़ी संख्या में मुकदमा का बोझ कम किया है। हमने जजेस की नियुक्ति की है, हमने नई अदालतें खोली हैं। पहले कमर्शियल कोर्ट्स नहीं होते थे, आपस में आपने एग्रीमेंट किसी से किया, एजेंसी लेने के लिए विवाद हुआ तो इन्हीं सिविल कोर्ट्स में जाता था।
हम्म।
हमने तेरह नए कमर्शियल कोर्ट्स खोले हैं जहां पर कमर्शियल मुकदमों की संख्या अधिक है। और मैं बता दूं, हमने एनडीपीएस के लिए अलग से कोर्ट खोला है और एमपी एमएलए जहां हम लोगों के मुकदमे चलते हैं, जनता देखती थी कि एमपी एमएलए मुकदमा लगने के बाद खुलेआम घूम रहे हैं, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा, तो हमने एमपी एमएलए के लिए अलग से कोर्ट खोले, ये हमारी सरकार ने किया है।
हम्म, हम्म। अभी हाल ही में आरोप भी तय हुए हैं। हाँ, मैं, मैं मुकदमों का आपने जिक्र किया तो मैं विधानसभा का जिक्र करता हूं और एक बड़ा महत्वपूर्ण टॉपिक है सर, एक बड़ा महत्वपूर्ण जो मुकदमा वापसी लेने का आप पर आरोप लगा, हालांकि आपने उसका जवाब दिया और कहा कि हमने हमारे नहीं सबके मुकदमे वापस किए, आपने संख्या भी बताई।
जी जी,
आज मंच है सर, किसके कितने वापस लिए?
मैं आपको बताता हूं। देखिए, न्यायपालिका में जो लंबित मुकदमे हैं बहुत बड़ी संख्या में हैं और न्यायपालिका पर मुकदमों का बोझ न बढ़े और निर्दोष व्यक्ति प्रताड़ित न हो, यह हमारी सरकार की जिम्मेदारी है।
हम्म, हम्म। हाँ, हाँ। हाँ। हम्म, हम्म।
हमारी सरकार ने, आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने सदन में घोषणा की थी जब पहला दिन था कि जो भी राजनीतिक दृष्टि से दर्ज मुकदमे उनको हम वापस लेंगे, और हमने इस घोषणा पर अमल किया।
हम्म, हम्म।
हमने बड़ी संख्या में राजनीतिक दृष्टि से दर्ज मुकदमों को वापस लिया है और इसमें हमने पार्टी के आधार पर निर्णय नहीं लिए। हमने सदन में भी कहा था, अभी चार दिन पहले जब इस विषय आया था कि कानून पार्टी आधार पर नहीं चलता, दल का आधार पर नहीं चलता।
हाँ।
जो भी व्यक्ति मुझे दरखास्त दिया है हम उसका परीक्षण करते हैं, यदि राजनीतिक दृष्टि से दर्ज मुकदमा उसे हम वापस लेते हैं। और मुझे इस बात को कहने में गर्व है, हमने सभी दलों के जनप्रतिनिधियों के, नेताओं के, राजनीतिक कार्यकर्ताओं के मुकदमे वापस लिए हैं।
हम्म।
नाम सदन में भी मैंने नहीं बताया था। मेरा मानना है कि यदि आपका कोई काम मैं कर दूं और नाम लेकर कह दूं सार्वजनिक मंच पर, तो ये काम नहीं है, ये गलत है।
हम्म।
ये मैं कह सकता हूं कि सभी दलों के लोग हैं, किसी को हमने छोड़ा नहीं है।
अच्छा, एक, एक
यदि किसी ने मुझे दरखास्त दी है तो उसका परीक्षण करा के हमने मुकदमे वापस लिए हैं। मुस्लिम समाज के भी मुकदमे वापस लिए, मैं स्पेसिफिक रूप से आपको बता दूं, और सबके लिए किसी को मैंने छोड़ा नहीं है।
हम्म,
और यह भी स्पष्ट कर दूं, यह भी राजनीतिक दृष्टि से, दरअसल राजनेता के इशारे पर, सत्ता के इशारे पर अगर मुकदमा दर्ज हुआ है और उसको हम वापस लेंगे।
जो राजनीतिक द्वेष के चलते किए गए, हाँ, हाँ, उसे वापस लिया।
और सुन लीजिए, ढाई लाख से अधिक मुकदमे कोविड प्रोटोकॉल उल्लंघन के थे, उनको हमने समाप्त किया है, उसको हम प्रोसेस में समाप्त कर रहे हैं।
हम्म, हम्म। हाँ, हाँ।
हमने अप्रवासी श्रमिकों के, किसी ने पूछा नहीं सवाल हाउस में, जो श्रमिक थे दूसरे प्रदेशों से उत्तर प्रदेश में आए थे, उन्होंने, उनको पता नहीं था कि हम अपने घर जा रहे हैं, कोविड उल्लंघन के मामले में फंस जाएंगे।
हम्म।
ऐसे पचासों हजार मुकदमे हमने वापस लिए हैं जो कोविड उल्लंघन के अप्रवासी श्रमिकों के थे, जो माइग्रेंट लेबर थे, उनके मुकदमे। और बता दें आपको, हमारा मानना है कि जो भी पीड़ित व्यक्ति है उसे न्याय देने का काम सरकार का भी।
हाँ, हाँ। मैं ए-, एक पीड़ित व्यक्ति का जिक्र करना चाहता हूं जो आपको पत्र लिखते हैं।
जी बताएं।
एक पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं अजय कुमार लल्लू, वो कहते हैं कि कोरोना काल में मैंने इतने आंदोलन किए, 50 मुकदमे मुझ पर दर्ज हो गए, मैं जहां जाता हूं पुलिस हिरासत में ले लेती है।
जी, उन्होंने इस अपना जो आंदोलन के मुकदमे के संबंध में मुझे कोई पत्र नहीं लिखा है। एक पत्र उन्होंने मुझे लिखा था 2018 में, उसकी कॉपी मेरे पास है।
हाँ हाँ हाँ
उन्होंने लिखा था कि कुशीनगर में कोई मुकदमा उन पर दर्ज हुआ वापस लिया जाए, लेकिन उसमें मुकदमा अपराध संख्या गलत था, तो मैंने उनसे पुनः सदन में कहा भैया अपना सही पत्र दे दो, मैं वापस ले लूं, लेकिन उन्होंने दिया नहीं।
हम्म। तो ये अगर स्थिति है, क्योंकि अजय कुमार लल्लू जी के,
जी, उनसे कहिए मुझे पत्र दे, आपको दे दे, मैं वापस कर दूंगा।
मैं, मैं बिल्कुल ज़ी उत्तरप्रदेश-उत्तराखंड के माध्यम से अजय कुमार लल्लू जी से कहता हूं कि अगर आप पत्र दे सकते हैं तो दे दीजिए, Brajesh Pathak जी ने हमसे वादा किया है, मैं बैठा हुआ हूं यहां पर।
मैं परीक्षण करा करके, परीक्षण करा के गुण दोष के आधार पर ऐसे सभी मुकदमों को जो राजनीतिक दृष्टि से दर्ज हुए हैं वापस करूंगा।
ठीक है, ये मुकदमे तो वापस हो गए, लेकिन विपक्ष कहता है कि आप मुकदमों की नौबत ही नहीं आने देते हैं, आप पहले ही एनकाउंटर करवा देते हैं।
ऐसा नहीं, देखिए, देखिए आप तो जानते हैं कि अपराधियों में कानून का भय होना चाहिए।
एनकाउंटर को लेकर क्या कहेंगे? हाँ,
ये बताइए भय है कि नहीं, आप बताइए।
मैं अपराधी थोड़ी ना हूं।
नहीं, आपको लगता है कि नहीं ऐसा है?
<laughs>
आपको महसूस होता है जैसे आपको लोग विपक्ष,
मैं अतीक अहमद का कह सकता हूं। अतीक अहमद कहते हैं कि हमारी गाड़ी पलट जाएगी। मुख्तार अंसारी का जो केस है वो सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, फैसला सुरक्षित हो गया, डर है उन्हें।
उनको डर है ना, डर है ना। और लोगों का नाम लीजिए
अब मैं, मैं, मैं एक, एक चीज और जिक्र करना चाहूंगा। ये, ये, ये जो डर है, ये जो डर है, ये एनकाउंटर से ही है।
जी। नहीं, ये कानून के राज से है, ये कानून का राज हमने स्थापित किया है।
हम्म।
और ये भी स्पष्ट है, ये आईपीसी सीआरपीसी में लिखा है, यदि कोई व्यक्ति अपराध करता है और हमला करता है, हमले के दौरान अगर क्रॉस फायरिंग होती है तो काउंटर कहलाता है।
हम्म, हम्म।
पुलिस ने ऐसे कई केसेज में, और सबसे बड़ी बात हमारी न्यायपालिका वॉच कर रही है, और इसके बाद सबको न्यायपालिका में जवाब देना होता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
हम कोई भी काम कानून के विपरीत नहीं करने देते हैं, चाहे पुलिस ऑफिसर्स हों, चाहे जनता में भय फैलाने वाले अपराधी तत्व के लोग हैं, हम सब पर कड़ाई से निगरानी रखें।
हम्म, हम्म।
किसी भी हालत में हम कानून किसी को भी हाथ लेने की अनुमति नहीं देते।
एक बड़ी घटना घटती है प्रदेश में, उसके बाद भी एनकाउंटर होता है, मुठभेड़ होती है, उस पर भी सवाल उठाए जाते हैं।
असल क्या है कि जब कोई मरता है, किसी गरीब परिवार का, किसी के यहाँ डकैती पड़ती है, किसी का अपहरण होता है, कितनी बड़ी संख्या में लोगों की पीड़ा होती है, आपको पता है?
हम्म, हम्म, हम्म,
अमीनाबाद लखनऊ में अभी एक हफ्ता पहले 5 दिन हुआ होगा,
हम्म,
चोरी हुई। चोरी कितनी बड़ी थी जानते हैं आप?
हम्म,
करीब 10 किलो सोना गया था, 45 लाख रुपए, 40 लाख नगद गए थे, एक पिस्टल गई थी। अनआइडेंटिफाइड चोर थे, किसी को ये नहीं पता था चोर कौन है।
हम्म,
हम लोग मौके पर गए, हमने पुलिस अधिकारियों से कहा 24 घंटे में इस केस को पर्दाफाश होना चाहिए, ये लखनऊ राजधानी में घटना घटी है, हमारे लिए चुनौती है। मैं बधाई देना चाहता हूं अपने पुलिस ऑफिसर्स का, सभी चोरों को पकड़ा गया, सारी बरामदगी हुई, 10 किलो सोना, एक पिस्टल और 45 लाख रुपए रिकवर हुए।
हम्म हम्म
ये सिर्फ UP पुलिस कर सकती है और UP पुलिस के लिए इस समय पूरे देश में वाहवाही हो रही है।
हम्म हम्म
मैं कल परसों में किसी टेलीविजन चैनल पे देख रहा था, किसी स्टेट के विधायक अपने मुख्यमंत्री से डिमांड कर रहे थे कि UP की तरह करो ना आप भी।
मैं बता देता हूं, बिहार की, बिहार में कहा जा रहा है कि एनकाउंटर करिए आप, तो कोई नीति बना के भेज रहे हैं Brajesh Pathak जी?
नहीं, देखिए, देखिए इस कोई नीति नहीं है।
अच्छी सरकार है आपकी, साथी सरकार है वहां।
हमारा मानना है कि अपराधियों के मन में भय होना चाहिए कानून का।
हम्म
और जब टीचर हम लोगों को पीटते हैं, टीचर से हमारी कोई दुश्मनी नहीं होती है।
हम्म
हम लोग जब कक्षा 1-2 में पढ़ने जाते थे तो पहाड़ा याद करने के लिए, अब तो पहाड़ा याद नहीं कराया जाता, तो कैलकुलेटर मिल जाता है, तो हम लोगों को दुक्कम दो तीन दो दुना चार याद पढ़ाते थे ना, और याद नहीं हुआ तो बांस की छड़ी से पिटाई होती थी।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
और मुझे पता था कि अगर पढ़ के नहीं जाएंगे तो फिर पिटाई होगी, तो हम लोग याद करके जाते थे। तो जो बिगड़ी व्यवस्था है उसको लागू करने के लिए हमें कानून का राज स्थापित करने के लिए भय तो दिखना चाहिए, कानून का भय दिखना चाहिए।
अच्छा, एक चीज और है, भय तो भय होना चाहिए, लेकिन इस भय को लेकर जो विपक्ष है वो ये कहता है कि ये भय सिर्फ और सिर्फ जो अपराधी हैं या जो हमारी पार्टी से जुड़े हुए हैं या कोई और लोग हैं उन पर राजनीतिक द्वेष के चलते भी दिखाया जाता है।
भाई मैंने मान लिया। अच्छा ये बताओ, जिस कुर्सी पर मैं बैठा हूं, ये कुर्सी अगर विपक्ष की हो और जनता ने मुझे बैठा दिया तो वो क्या मेरा स्वागत करेंगे?
हाँ। हाँ।
ये बताओ आप।
तो आप स्वागत नहीं करना चाहते?
नहीं, वो स्वागत करना चाहती, ये सवाल उनसे पूछिए आप। ये तो जनता ने मुझे बिठाया, जो जनता जनार्दन सामने है, उनके आपराधिक माहौल से, उनकी लाइन आर्डर से, उनकी परिवार के घटनाओं से लोगों ने भारतीय जनता पार्टी को कमान सौंपी।
हाँ। हम्म
मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार सबकी सरकार है, हम सबको साथ लेकर चल रहे हैं और कानून का राज स्थापित करने में हमारी सरकार ने सफलता पाई है।
हम्म हम्म अपराधी कोई भी हो, चाहे वो कोई किसी भी जाति से आता हो, किसी भी धर्म से आता हो, Brajesh Pathak जी का जो जो लेंस है वो बिल्कुल ठीक है।
मैंने आपको लिस्ट आप उठाएंगे, आप अगर लिस्ट उठाएंगे, अगर आप लिस्ट उठाएंगे तो आपको खुद पता चल जाएगा कि जाति, धर्म, संप्रदाय को कानून से हमने एकदम अलग रखा है।
हम्म
कानून की जद में अगर कोई आएगा तो उसको कड़ी चुनौती का सामना करना पड़ेगा, कड़ी कार्रवाई होगी।
ठीक है। कानून को लेकर जब हम बात करते हैं तो हर एक विषय को, चाहे आप इंडस्ट्रीज को जोड़ लीजिए, वो भी कानून व्यवस्था देखती हैं। जब हम महिला सुरक्षा की बात करते हैं तो भी कानून व्यवस्था की बात आती है। कमिश्नरी सिस्टम आपकी सरकार में लागू हुआ है, कमिश्नरी सिस्टम के बाद भी आप लगातार बदलाव की कोशिश कर रहे हैं। एक कानून मंत्री होने के नाते आपको लगता है कि बहुत सारे कानून जो है वो किसी काम के नहीं है, उन्हें खत्म करने का भी काम आप कर रहे हैं, तो चार साल में कितने कानून खत्म कर दिए और कितने और खत्म करने वाले हैं?
हमने 600 से अधिक कानूनों को समाप्त किया है और कानून समाप्त करने के लिए हमें सभी विभागों में पत्र लिखना होता है।
हम्म हम्म
वो विभाग जब मुझे एनओसी दे देते हैं तो सदन में हम निरसन विधेयक लाते हैं, रिपील बिल लाते हैं, उसके बाद दोनों सदनों से पास कराते कानूनों को समाप्त करते हैं।
हम्म
और ऐसे माननीय प्रधानमंत्री जी ने सरकार बनने के समय ही कहा था कि ऐसे सभी कानूनों को जो निष्प्रयोज्य हम समाप्त करेंगे, तो हम लगातार हर सदन में 10 20 50 ऐसे कानूनों को समाप्त कर रहे हैं।
हम्म हम्म
इस सत्र में भी कुछ कानूनों को हमने समाप्त किया है।
ये तो समाप्ति की बात हो गई। कानून बनते भी जा रहे हैं, UP को कब बना, और उत्तर प्रदेश धर्म सम परिवर्तन विधेयक प्रतिषेध विधेयक भी आपने पास करवा दिया है, उसको भी कानून बनाने की तैयारी है, लगभग लगभग हो ही गई है पूरी। और कौन सा ऐसा कानून लेकर आने वाले हैं जो दबंगों को डराएगा?
दरअसल क्या है कि ये तो आवश्यकता अनुसार है, अभी मुझे लगता है डर पर्याप्त है, और अगर कोई ऐसी कानून की आवश्यकता पड़ी तो वो भी लाएंगे।
हम्म अच्छा, एक चीज और, सीए एनआरसी को लेकर प्रदर्शन हुआ, फिर अपराधियों की जो पोस्टर हैं वो चौराहे चौराहे पर टांग दिए गए। सवाल ये उठे कि क्यों टांगे जा रहे हैं, सबके टांगने चाहिए पोस्टर, फोटो तो सबके लगने चाहिए। तो सरकार आप लगवाएंगे?
आप किसकी और उम्मीद करते हैं उसका भी लगवा दें, किसका बताइए?
अब आप देख लीजिए, क्योंकि विपक्ष ये विपक्ष ये कहता है, देखिए मैं, हाँ
जो भी मैं बताता हूं। दरअसल क्या है कि पहले क्या था कि जैसे ये ताज होटल है, गवर्नमेंट की संपत्ति है, कुछ लोग आए, पत्थर फेंके और चले गए, मुकदमा सरकारी दर्ज हुआ, उसके बाद 2 साल में खत्म हो गया क्योंकि एफआईआर कराने वाला पुलिस अफसर रिटायर हो गया।
हम्म हाँ हाँ। हम्म
लोगों में कानून का भय नहीं आता था, बड़ी बड़ी गाड़ियां जला दी जाती थी। और सबसे खास बात यह कि ओवी वैंस भी जलाई गई, आपकी तो नहीं जली थी ना?
बिल्कुल। नहीं नहीं, हमारी नहीं चली।
कई चैनल्स की ओवी वैन जली।
हम्म
तो हमारी सरकार ने तय किया कि कोई तो इसको हर्जाना भरेगा, तो हर्जाना लेने के लिए ये स्पेशल तौर पर ये कानून लाया गया।
हम्म हम्म
और इसके लिए हमारी सरकार प्रतिबद्ध है कि लोगों में इस बात का अंदर कहीं डर हो कि यदि ऐसा करेंगे तो कानून का मुझे सामना करना पड़ेगा, और कोई मंशा किसी के प्रति विद्वेष की नहीं है हमारे मन में।
हम्म नहीं, विद्वेष की चर्चा इसलिए होती है क्योंकि वो ये कहते हैं कि जब प्रदर्शन होने वाला होता है उससे पहले एक क्षेत्र में धारा 144 लागू कर देते हैं।
क्या करना चाहिए? क्या आओ स्वागत करो प्रदर्शन क्यों?
नहीं, मेरा मेरा सवाल तो सुन लीजिए आप। धारा 144 लागू कर देते हैं, फिर उनका कहना है कि हम तो शांति से प्रदर्शन करते हैं, ये तो भारतीय जनता पार्टी के लोग हैं, ये आ जाते हैं। ऐसे आरोप लगते हैं ब्रजेश जी।
भैया मैं आपको बताऊं, अगर परिवर्तन चौक के फुटेज आप देखेंगे, आपने देखे होंगे, तो कहां कहां किधर किधर से लोग आए।
हाँ हाँ
हमारे भाई लोग हैं, हम, हम उनसे अलग नहीं हैं।
हम्म हम्म
कुछ उपद्रवी तत्वों ने ऐसी घटना को अंजाम दिया, हमारे लिए चिंता है, हम कानून के तहत कड़ी कार्रवाई कर रहे हैं और जो संभ्रांत लोग हैं उनमें से उनकी हम मदद भी कर रहे हैं।
हम्म अब एक और सवाल है, क्योंकि आपने शुरू में हाथरस की घटना का जिक्र किया, बहुत सारी घटनाएं उन उन्नाव, बुलंदशहर, और हाल ही में जो घटना हुई है उसमें विधानसभा में चर्चा होती है तो मुख्यमंत्री जी कहते हैं कि जो भी अपराधी है उसका संबंध समाजवादी पार्टी से क्यों होता है?
जी
हालांकि समाजवादी पार्टी से डिनाई कर रही है, इनकार कर रही है कि हमारा हमारा जो आदमी है वो नहीं है।
दरअसल मैं दरअसल, दरअसल सोशल मीडिया किसी व्यक्ति की कोई दूसरी सरकार ऑपरेट नहीं कर सकती, ये तो आप जानते हो।
हाँ हाँ।
जो व्यक्ति इस घटना को अंजाम दिया है, सोशल मीडिया पर उसके जो पोस्ट हैं वो समाजवादी पार्टी के समर्थन में हैं और जो फोटोज हैं, जो उसके क्रियाकलाप हैं, वो सपा के समर्थन में, सपा के नेताओं के साथ हैं।
हम्म
इस वजह से ऐसा कहा जा रहा है।
हम्म हम्म एक चीज और है, क्योंकि जब छोटी-छोटी बच्चियों के साथ कोई घटना घटती है, पॉक्सो एक्ट के तहत कार्रवाई होती है, बहुत सारे केसेस हुए हैं और बहुत जल्दी कार्रवाई भी हुई है, कुछ जगह पर बहुत जल्दी सजा भी दी गई है, ये भी मैं कहूंगा, मैं वही कह रहा हूं।
अरे हमने आठ आठ महीने में, आठ महीने में सजा दी है, आठ महीने में उसको फांसी के फंदे तक पहुंचाया हमारी न्यायपालिका ने उत्तर प्रदेश में, और कई जनपदों में हुआ, कई जनपदों में,
हाँ। हम्म बिल्कुल बिल्कुल, ये बहुत अच्छी बात है, आप बधाई के पात्र हैं ब्रजेश जी, ये चार साल के आपके कामों में गिना जा रहा है।
कई जनपदों में।
लेकिन मेरा ये कहना है कि जो हमने शुरू में चर्चा की, आपने जजों की नियुक्ति की है, पॉक्सो एक्ट में भी या अलग से हम फास्ट ट्रैक कोर्ट की जब बात करते हैं तो उनकी संख्या भी बहुत बढ़ाना जरूरी है।
हमने सारे पॉक्सो कोर्ट नए बनाए हैं और फास्ट ट्रैक कोर्ट हर जनपद में है और ऐसे मुकदमे जिनको न्यायपालिका समझती है या सरकार समझती है, हम न्यायपालिका से रिक्वेस्ट करते हैं कि इन इन अपराधों को जो गंभीर प्रकृति के हैं इनको फास्ट ट्रैक कोर्ट में लिया जाए, तो फास्ट ट्रैक कोर्ट में ऐसे मुकदमे चलते हैं।
हम्म हम्म अब एक, एक गंभीर आरोप है जो विपक्ष का है, उस पर मैं चर्चा करना चाहूंगा। अखिलेश जी कहते हैं कि मौजूदा सरकार जो है हमारे काम का फीता काटती है, लेकिन इत्तेफाक यह है कि ब्रजेश जी, उन्होंने तो ना यूपा, UP कोका बनाया, ना love jihad जो बोलचाल की भाषा में कानून है वो बनाया, तो क्या कहेंगे आप? आपने तो उनके काम का फीता नहीं काटा।
दरअसल क्या है कि दरअसल ये हमारा भ्रम है, हम आप यहाँ बैठे हैं, ये ऑनगोइंग प्रोसेस है।
हम्म बिल्कुल।
सरकार संविधान से चलती है और लोग चलाते हैं। हम लोग कस्टोडियन हैं, हमें पाँच साल के लिए मौका मिला और उनको पाँच साल के लिए 2012 से 17 तक मिला था।
हम्म
ये किसी की सरकार नहीं होती, लोगों की सरकार होती है।
हम्म
और जो भी हम काम करते हैं ये हमारे थैले से नहीं निकले हैं, ये लोगों ने टैक्स दिया है और हम चूंकि यहाँ बैठे हैं तो हम उसका उद्घाटन भी कर रहे हैं, शिलान्यास भी कर रहे हैं।
हम्म
तो हमारी सरकार ऑनगोइंग प्रोसेस के तहत काम कर रही है और हमारा मानना है कि उत्तर प्रदेश सरकार जनता की सरकार है, ये किसी विशेष व्यक्ति की सरकार नहीं है और किसी को भ्रम भी ऐसा नहीं होना चाहिए।
हम्म आप मंझे हुए सियासतदान, इसमें कोई दो राय नहीं है। छात्र राजनीति से आप लगातार आगे बढ़ते रहे और मंत्री पद संभाला है। आगे चुनौतियां बहुत सारी हैं, 2022 भी आने वाला है। ब्राह्मण चेहरा है आप बड़े, क्या लगता है 2022 में Brajesh Pathak जी के, क्योंकि पिछली सरकार थी उन्होंने नारा दिया था काम बोलता है, तो आपका कानून बोलता है?
देखिए, उत्तर प्रदेश में आप देखेंगे कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार पिछली बार हम लोगों ने सवा तीन सौ सीटें लेकर बनाई थी, इस बार हम साढ़े तीन सौ से अधिक सीटें जीतेंगे और विपक्षी दलों की बुरी हालत होगी।
हम्म
कारण जानते हैं क्या है?
हम्म
ये कोविड महामारी जो थी ये हमारे लिए इम्तिहान का वक्त था।
हम्म
पूरी दुनिया थम गई थी, लखनऊ भी थमा था, प्रदेश भी थमा था।
हम्म, बिल्कुल।
हम लोग अपने घरों से निकल करके अपनी चिंता नहीं की, हमारे कार्यकर्ताओं ने, भारतीय जनता पार्टी के बूथ से लेकर प्रदेश तक के कार्यकर्ताओं ने अपने प्राणों की चिंता नहीं की, अपने परिवार की चिंता नहीं की। जो अप्रवासी श्रमिक थे, जो गरीब थे, दलित थे, वंचित थे, पीड़ित थे, उनको भोजन उपलब्ध कराया, उनको पानी पिलाया, उनको दवाई दी, बच्चों को दूध दिया।
हम्म,
हमने जो सड़क पर, हाईवे पर जून और मई की दोपहर में सड़क पर नंगे पैर निकल, उनके पैरों में चप्पलें हम लोगों ने पहनाई हैं और अपने संसाधन से कार्यकर्ताओं ने पहनाई हैं।
हम्म, हम्म,
किसी पार्टी का कार्यकर्ता सड़क पर नहीं दिखा, केवल फोटो सेल्फी के लिए वो लोग निकलते थे।
हम्म,
आप आधार भूत चैनल से हैं जिसकी गांव तक पकड़ है, आप किसी से पूछिए कि कोई भी पार्टी अगर सड़क पर निकल करके गरीबों के लिए काम कर रही होती तो जनता सब देखती है।
हम्म।
आने वाले चुनाव में इसका जरूर उन्हें मजा चखाएगी। भारतीय जनता पार्टी साढ़े तीन सौ से अधिक सीटें लेकर के दोबारा सरकार बनाएगी।
ये ए-, एक, एक आखिरी सवाल और करना चाहता हूं मैं, क्योंकि, अ, आपने दावा किया है साढ़े तीन सौ सीटों का और आपने कोरोना का भी जिक्र किया, इसके साथ साथ आपने कानूनों का भी जिक्र किया। एक छोटी सी बात और है, क्योंकि हाल ही में पंचायत चुनाव होने वाले हैं और पंचायत चुनावों में हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा हिंसा जब हुए हैं तब हुई है, तो एक बड़ी जिम्मेदारी के तौर पर आप देखते हैं कि पंचायत चुनाव भी उसी शांतिप्रिय ढंग से हो जैसे तमाम चुनाव होते हैं।
हम, हमारी सरकार ने बहुत कड़ाई से ऐसे उपद्रवियों से निपटने के निर्देश दिए हैं। हमने गश्त बढ़ाई है। थाना अध्यक्षों से कहा गया कि अपने क्षेत्र के जो इस तरीके के लोग हैं जो डिस्टर्ब कर सकते हैं कानून व्यवस्था को, उनकी सूची बनाएं, उनको पाबंद करें, उन पर निगरानी रखें और किसी भी स्थिति से निपटने के लिए उनको छूट दी गई है। हम किसी भी स्तर पर अपराधियों को छूट नहीं देंगे। शांतिपूर्वक चुनाव हो, यह हमारी सरकार की प्रतिबद्धता है।
एक और आखिरी सवाल है मेरा, लॉ एंड ऑर्डर को लेकर Brajesh Pathak जी चार साल में, अ, लगातार काम तो बता ही रहे हैं, दो हज़ार बाईस में जनता के बीच जाना है, चार काम।
सबसे बड़ा काम कानून व्यवस्था चाक चौबंद।
हम्म,
उत्तर प्रदेश में अभी जिनका पूर्व में चल रहा था,
हम्म,
बिजली सभी जनपदों में बराबर।
हम्म,
पहले केवल चार जनपद वीआईपी थे, इटावा, मैनपुरी, रामपुर, एक और जनपद जोड़ लीजिए, अब सभी को बराबर।
हम्म।
अगर हरदोई में बिजली 24 घंटा है तो रामपुर में भी 24 घंटा है, इटावा में भी उतने ही दे रहे हैं।
ये जो मुस्कुराकर ब्रजेश जी आप जवाब देते हैं, ये मुस्कुराहट मुझे लगता है कि दो हज़ार बाईस में जब, जब, जब जनता के बीच में जाएंगे, इसी मुस्कुराहट के साथ आप वोट मांगेंगे और जो आपने काम बताए हैं ऐसे और भी काम होंगे, जनता उन पर कितना मोहर लगाएगी ये आप भी देखेंगे और हम आपको दिखाएंगे। और अगर कहीं कमी रहेगी तो लगातार ऐसे ही ब्रजेश जी हम सवाल पूछते रहेंगे। बहुत शुक्रिया इस खास चर्चा में शामिल होने के लिए, अपना काम बताने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।